सब तो पहला सारे नों प्यार परी सस्थिकल माइसलफ गुर्बचन सिंग मैथ मास्टर फ्रॉम गुवर्मन्ट सीनियर स्केंडी स्कूल आजमवाला डिस्टिक फाजिलका प्यारे बच्चो आज रसी जमात अठ्वी विशा गुनित अब्यास 8.2 दे स्वाल हल करांगे इस विश साथ पहला टॉपिक है ला प्रतिशत जाहानी प्रतिशत पता दरना प्यारे बच्चो रुजान्ना जीवन देविच असी देख देहां कि बजार देविच बहुत सारियां वस्ट्वां दे अचानक ही मुल वद्दे जा कट दे रहें देहां असी देख देहां कि पैट्रॉल, डेजल, सोनना, चांदी आगी बहुत सारियां वस्ट्वां दे मुल ज्यादा तर वद्दे जा कट दे रहें देहां असी आज एनना नर्स बंदित कोश्चन्स हल करांगे प्यारे बच्चो आओ कर देहां उदार नंबर दो पिशले साल एक स्कूटर दा मुल चांदी हजार पैसी इस साल इस दे मुल विच वी परसेंट वादा हो गया स्कूटर दा नवा मुल पता करो अर्थात सानू प्रशन देवी दिता गया है कि किसे स्कूटर दा पिशले साल जो मुल सी उस दे विच इस साल वी परसेंट दा वादा हो गया है हुन असी स्कूटर दा नमा मुल पता करना है ता आओ कर दे हां स्कूटर दा मुल जो कि सानू चोंती हजार रपे दित्ता होया है इस दे विच वादा क्योंकि चोंती हजार दे विच वादा होना है इसलिए आसे लिख दे हाँ चौन्ती हजार दा वी परसेंट उन चौन्ती हजार अते दाधी जगाते आसे गुणा दाने शान लिख दे हाँ वी प्रतिशत अर्थात वी बटा सो प्यारी बच्चेव जीरो ना जीरो कड़ जन्ता है इस तरह एक जिरो नाल एक जिरो बोर कड़ जन्ती है चौन्ती सो नुवसी दो नाल गुणा कर दे हाँ इस तरह सानू छे हजार आट सो प्रापत हुंदा है हुन सालिक पुल वादा जो की वी परसेंट सी ओछे हजार आट सो रपे आ चुके है उन असे स्कूटर दा नमा मुल लिख दे हाँ नमा मुल जो की पिछले साल दे मुल विच्चों वादेन जोडनते प्रापत होवेगा अर्थात चौन्ती हजार प्लस छे हजार आट सो और चौन्ती हजार वी चे हजार आट सो रपे जोडनते सानूं चाली हजार आट सो रुपे नमा मुल प्रापत होंदा है इस तरह स्कूटर दा नमा मुल चाली हजार आट सो रपे प्रापत होया प्यारी बच्चो आओ उदार नंबर दो दापाड नंबर सेक्टिन कर देहां पिशले साल एक स्कूटर दा मुल चौंती हजार सी इस साल इस दा मुल पांच प्रतिशत कटा हिता गया स्कूटर दा नमा मुल पता करो सानू प्रशन देविच जो पिशले साल स्कूटर दा मुल चौंती हजार पे दिता गया है अते इस साल इस देविच पांच प्रतिशत दी कमी आगी है उनसी नमा मुल पता करना है अर्था स्कूटर दा नमा मुल की होएगा ता आओ कर देहां स्कूल्टर दा मुल जो किसानू चौनती हजार रुपई दिप्ता होया है अते इस दे मुल विच जो कमी आगी है ओ है पांच प्रतिशत अर्थाथ चौनती हजार दा पंच प्रतिशत प्यारे बच्चोँ असी लिख दे हां चौंती हजार दा दी जगाते असी गुणादर शान लिख दे हां अते पंच प्रतिशती जगाते पंच पटा सो लिख लेन दे हां उन असी देख देहां कि 2-0, 2-0 ना कट देहां, इस तरहां 340 नू पांजना गुना करनते सामू 1,700 रुपए प्रापत होए, अर्था स्कूटर दे मुल दे विच 5% दे हिसाब दे नाव 1,700 रुपए दी कमी आगे, उन असी नमा मुल लेहां, स्कूटर दा नमा मुल, अते न नमा मुल प्रापत कर लए, असी स्कूटर दी पुराणी कीमत अर्थात, 34,000 दे विच्चों, 17,100 रुपए दी जो कमी होई है, कटा देहां, इस तरहां साधे कोल, कटाओं ते आज अंदा है, 32,300 रुपए इस तरहां स्कूटर दा जो नमा मुल होएगा, ओ 32,300 रुपए हो साधा अगला टॉफिक है, कटाओं ती, किसे वस्तु दे अंकित मुल विच्च जित्ती जानवारी कमी नू कटाओं ती केहा जन्दा है, अर्थात, जो वस्तु असी ख्रीद देहां, उस दे टैग ते जो मुल लिखया होंदा है, उसनू MRP जां अंकित मुल केहा जन्दा है अते उस मुल ते जो छोड़ दिती जान्दी है, उसनू कटाओं ती केहा जन्दा है, आम तोरते दुकानदार ख्रीद दार देते आनू खिच्चन, जां आपने समान दी विक्री नू दाओं दे लेई, कटाओं ती जां छूट देन्दे हां, प्यारे बच्चियों, असी आ आम तोरते बजारा में इस देख देहां, कि दुकानदार ने आपनी दुकान ते सेल दा टेग लगाया हुंदा है, अते लिख्या हुंदा है, कि फलैट पंजाब प्रसेंट आफ अर्थाक, जो भी तुसी उस दुकान तो चीज ख्रीद दोगे, उस ते तो हानों पंजाब प्रतिशत छोड प्रापत होवेगी, मन लो असी एक दुकान ते जांदे हां, अते एक ख्मीज ख्रीदना है, अते दुकान दार प्रेंदा है कि इस दा MRP जा अंकित मुल 500 है, अते मैं इस ते तो हानों वी प्रतिशत छोड देवांगा, उन असी उस कटाउक्ती नो कि में क दा वी प्रतिशत है, अंकित मुल 500 रुपे लिख दे हां, दा दी जगा ते गुणा दन शान, अते वी प्रतिशत मैं सी वी बटा 100 लिख लेंदे हां, इस तरह दो जिरो नू दो जिरो ना काट देंदे हां, अते पांज नू वी नाल गुणा करन ते 100 प्रापत होया, कटाउती 100 रुपे होवेगी, प्यारी बच्चियों आओ, कटाउती दे लाल सबंदत एक उदारन हाल कर दे हां, उदारन अंपर दिन, 840 रुपे अंकित मुल वाली एक वस्तू, 714 रुपे विच वेची जान्दी है, कटाउती जा कटाउती प्रतिशक पता करू, सानू पि वेज मुल 1714 रुपे है, हूसे इक टॉती पता करमे लिव जान्दे हां, अंकित मुल माइनस वेज मुल इस तरह सी लिख दे हां, अंकित मुल जो की 804 रुपे है, अते वेज मुल जो की 714 रुपे है, हुन असी आट सो चाड़ी विच्चों साट सो चोटा देंदे हाँ जो की साथे कोल एक सो चबी रुपए आजन्दा है अर्थात कटावती एक सो चबी रुपए प्रापत होई हुन असी जे कटावती प्रतिशत पता करना है ता इसलिए इसी रिखते हां कटावती प्रतिशत बरापर कटावती बटा अंकितमुल गुना सो अते असी देखिया की कटावती एक सो चबीर पेसी अंकितमुल आट सो चारी रुपए गुना सो प्यारे बच्चाव असी एक जूरो ना एक जूरो काट देखिया हा दो दे पहाड़े ते 10 अते 84 नु गटन ते फूरै असी व्याले दे पहाड़े ते qui죠 26 नु काट देखिया। सामुकीन प्रापत हंदर है तीरनू पांदिना गुणा गरंते पंदरा इस्तरा सानू कटोती पंदरा प्रतिशत प्रापत कोई प्यारे बच्चेओ आओ कटोती ना सबंदत एक उधारन उधारन नमबर चार कर देहा एक फ्राप दा सुची मुल दोसो वीर पर है सेल विच वी प्रतिशत कटोती नी कोशना कीती यंदी है इस फ्राप भी कटोती नी राशी की है अते इस दा वेज मुल वी पता करो प्यारी बच्चियों सान्मू सूची मुल अर्थात अंकित मुल दोसो वीर पे दिता गया है सूची मुल अते अंकित मुल दोनों समान हुंदेहन हुन सेर विच वी ब्रतिशक कटोती दी कोशना कीती गई है अते असी कटोती दी राशी अते फ्राक दा वेच मुल पता करना है आओ कर देहां असी लिख देहां कटोती जो की अंकित मुल दोसो वी रुपे दा वी प्रतिशत है हुन असी दोसो वी अते दा वी जगाते गुना विश्वान वी प्रतिशाती जगाते असी वी बटा सो लिख लेंदेहां इस जिरो नों असी इस जिरो ना कट देहां अते दूसरी जिरो नों असी इस जिरो ना कट देहां होने बाई नू दोना गुणा करनते चुताली अर्थात कटवती चाली रुपए प्रापत होई होने असी फ्रापधा वेच मुल पता करना है अंकीत मुल 200 वी रुपए विचों चुताली रुपए कटवती नूं कटवते प्रापत होवेगा इस तरह सी 202 वी विच्चों चुताड़ी हो कटाके 170 रुपई प्रापत कर देहां अर्थात फ्राक दा वेच मुल 170 रुपई होवेगा प्यारे बच्चों आओ उदार नंबर 5 कर देहां सोहन ने एक फ्रीज 2500 रुपई विच थी दिया उसने 500 रुपई उसनी मरम्मते खर्च कीते अते 3300 रुपई विच वेच दिता उस दा लाग जां हानी प्रतिशत पता करो प्यारे बच्चों सोहन ने एक फ्रीज 2500 रुपई विच खरी दिया अते उसने उसनी मरम्मते 500 रुपई होवर खर्च कर देते इस तरह सोहन दापुल क्रीद मूल 2500 रुपई प्लस 500 रुपई जो उसने मरम्मते खर्च कीते जोड़ देंदे हां इस तरह 2500 विच 500 जोड़नते सानू 3000 रुपई प्रापत होंदे हां अर्थाथ सोहन दापुल क्रीद मूल 3000 रुपई होया होन उसने उस फरीज नू 3300 रुपई विच देता असी देख रहे हां कि वेच मूल खरीद मूल तो ज़्यादा है इस लई सोहन नू लाब होएगा अते होन लाब पता करन दे लई असी लिख दे हां बराबर वेच मूल जो कि उसने 3300 रुपई विच विच आ अते ही दमूल 3000 रुपई इस तरहां 3300 विच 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 आ रहे हों ते 300 रुपई अर्थात सोहन नू फ्रीज दे 300 रुपई दा लाब होया होन लाब प्रतिशत बराबर लाब बटा ख्रीद मूल गुणा 100 इस तरह आसी देख दे हां कि लाब 300 रुपई है अते ख्रीद मूल 3000 रुपई सी गुणा 100 इस तरह सी दो जिरो नाग दो जिरो काट दे हां अते एक जिरो नाग एक जिरो काट दे हां अन्हों तीन दे पहाड़े ते तीन पटन दे शामनों 10 प्रापत होंदा है इस तरह सोन नों फ्रीज दे 10 प्रतिशत लाब प्रापत कोया प्यारे बच्यों साड़ा अगला टॉपिक है विक्री टेक्स किसे वस्तुदी विक्री ते सरकार द्वारा लए गई टेक्स नों विक्री टेक्स किया जानदा है प्यारी बच्यों एक टेक्स दुकान दार दोरा ग्राका तो लेया जान्दा है अते सरकार मुं दित्ता जान्दा है इसलए ए हमेशा वस्तु दे वेच मुलते लगदा है अते बेल विच जोड दित्ता जान्दा है आओ विक्री टेक्स दे दारित एक उदारन हल कर दे हाँ उदारन नमबर अठ किसे दुकान दे जोड़ी रोलर स्क्येट्स दा मुल चार सु पंजार पे सी वसूले गे टेक्स दी दर पांच प्रतिशत सी बिल दे पुगताण दी राशी पता ग्रूँ प्यारे बच्चो एक रोलर स्क्येट्स दा मुल चार सु पंजार पे दित्ता गया है अते उस ते जो टेक्स दे दर पांच प्रतिशत है आओ आओ खाल कर दे हाँ एक जोड़ी रोलास के स्मूल जो की सानू 455 रुपई दित्ता गया है अते 455 रुपई ते 5 प्रतिशत दे दर्धयम सार टेक्स वसूले जाना है इसलिए वसूले के टेक्स दिराशी 425 रुपई दा 5 प्रतिशत प्यारे बच्चेओं असी दा दी जगा दे गुना दने शान वर्थ दे हां अते पांच प्रतिशत दी जगा दे असी पांच बटा सो लिख लें दे हां इस तरह 455 नव गुना करनते सानू 2250 प्रापतुंदा है बटा सो इसमों असी बाई वाइंट पांच जीरो लिख सकती हां इस तरह वसूले के टैक्स दी राशी बाई रुपए पंजाब पैसे होवेगी होन असी बिल दी कुल राशी पता करनी है इसलए बिल दे पुगतान दी राशी जिसनों की असी चार सो पंजाब रुपए दे विच टैक्स जो की बाई रुपए पंजाब पैसे है जोड के प्रापत कर दे हां इस तरह 45 रुपए विच बाई रुपए पंजाब पैसे जोडन दे सानूं 472 रुपए पंजाब पैसे प्रापत हुन्दा है अर्थात बिल दे पुगतान दी राशी चार सो बहत्तर रुपे तंजाब पैसे होवे दी प्यारे बच्चियों आओ उदार नंबर 9 कर देहां वहीदा ने कुलर 10 प्रतिशत टैक्स समेथ 3300 रुपे विच खरीद्या है वैक दे गुड़न दो पहला कुलर दा मुल पता करो प्यारे बच्चियों वहीदा ने कुलर 3300 रुपे विच खरीद्या है जिस विच की खरीद्यमूल अते विक्री टैक्स जुड़िया होया है असे कुलर दा खरीद्यमूल पता करना है ता आओ कर देहां मानलो कुलर दा खरीद्यमूल एक्स रुपे है अते पुगतान दी राशी तिन हजार तिन सु रुपई दित्ती हुई है असी जान देहां कि पुगतान दी राशी दे विच खरीद मुल्ग अते विक्री टेक्स जुड़िया भया है ब्राबर तिन हजार तिन सु अन खरीद मुल एक्स रुपई है अते विक्री टेक्स खरीद मुल दा दस प्रतिशत है अर्थात एक्स दा दस प्रतिशत बराबर तिन हजार तिन सो इस तरह असी लिख देहां एक्स प्लस एक्स दा दी जगात एक भुनादा निशान वर्त देहां दस प्रतिशत लई दस बटा सो बराबर तिन हजार तिन सो असी एक जिरो नाल जिरो कट देंदे हाँ इस तरह आसी लिखते हाँ x x नूँ एक नाल बुना करनते x बटा 10 तिन हजार तिन सो होन असी x अते x प्लस 10 ता जोड कर लई L-सेम 10 ले लेंदे हाँ असी जान दे हाँ कि x दा बटा 1 है अते 1 दे पहाड़े ते 10 नूँ पा करनते 10 अते 10 नूँ एक नाल बुना करनते 10x 10 दे पहाड़े ते 10 नूँ पा करनते 1 अते 1 नूँ एक नाल बुना करनते x ब्राबर तिन हजार तिन सो इस तरह 10x विच एक एक जुडनते 11x बटा 10 ब्राबर तिन हजार तिन सो होना असी एक्स ना मुल पता करन दे लई 11 बटा 10 दित्रशी गुणा 3300 लाल कर देवांगे इस तरा सी देख देहां x ब्राबर 3300 गुणा 10 अते पाग 11 ग्यारा दे पहाड़े ते 3300 गटन ते 300 इस तरा एक्स ब्राबर 310 ला गुणा गरन ते 3000 अर्थात कूल अर्दा फिद्मूल 3000 रुपए प्राफत होया प्यारे बच्यों आओ अब आस 8.2 दा पोरिशन नमबर एक हाले करिए एक व्यक्ति दी तनखा विच दस प्रतिशत दावादा होंदा है जे उस दी नमी तनखा एक लग चुरंजा हजार है ता उस दी मूल तनखा पता करो प्यारे बच्यों सानू प्रशन देविच दिता गया है कि किसे व्यक्ति दी मूल तनखा देविच दस प्रतिशत दावादा होंदे उस दी नमी तनखा एक लग चुरंजा हजार हो जान्दी है असी मूल तनखा पता करनी है ता आओ पता कर देहां मनलो व्यक्ति दी मूल तनखा एक्स रुपई है अते नमी तनखा सानू इक लग चुरंजा हजार जित्ती होई है प्यारे बच्यों इत्थे एक गल त्यां रखण योग है कि नवी तनखा जो स्व्यक्तिदी है वो मूल तनखा देविच मूल तनखा दा दस प्रकिशत वादा जोड़नते बढ़ी है इस तरह सी लिख सकते हैं मूल तनखा प्लस वादा इस तरह बराबर एक लख चरंजा हजार मूल तनखा जो कि आसी एक्स उर्पे लिख चुकते हैं अते वादा मूल तनखा दा दस परसेंट वादा हमदा है बराबर एक लख चरंजा हजार उन असी एक्स प्लस एक्स दारी जगाते गुणा दा निशा लिख दे हाँ अते 10 प्रतिशत नो असी 10 बटा 100 लिख लेंदे हाँ बराबर 1 लख चुरणजा 1000 हुन X प्लस एक जिरो ना जिरो कट जानी है अते X नो इकना बुणा करन पे X बटा 10 बराबर 1 लख चुरणजा 1000 हुन असी X अते X प्लस 10 दा जोड़ कर लेंदे हाँ जोड़ कर लेंदे हाँ असी जानते हाँ कि X दा हर 1 है 1 दे पहाड़े ते 10 नो पा करन ते 10 अते 10 नो इकना बुणा करन ते 10X प्लस 10 नो इकना बुणा करन ते 1 अते 1 नो इकना बुणा करन ते X ब्राबर एक लख चुरंजा हजार हुन असी दस एक्स दे विच एक एक्स जोड़ देंदे हां ग्यारा एक्स बटा दस ब्राबर एक लख चुरंजा हजार हुन असी एक्स अमुल पता करने लई एक्स दे नाल ग्यारा बटा दस जो गुणा विच है इस दी सजे पस से अर्थात इक लख चुरंजा हजार दे नाल तिर्शी गुणा कर दे हां आओ कर दे हां एक्स ब्राबर इक लख चुरंजा हजार गुणा दस बटा ग्यारा घ्यारा दे पहाड़े ते एक लख चुरंजा हजार नू कटन दे चौढदा हजार इस ब्राबर दे कर दे एक लख चाली हजार इस दनाल प्राबर इस तरह वेक्दी का लख चाली हजार पे होग। पोईशन नमबर दो, एतवार नू आठवार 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 नू आ चिडिया कर जान वाड़यां दी संख्या जो किसा नू आट सो पंतारी दिती है लिख लेंदे हां सोन वाड़यां चिडिया कर जान वाड़यां दी संख्या जो किसा नू एक सो उनक्तर दिती है लिख लेंदे हां उन एतवार दे मुकाबले सोमवार नू जानवाडे रेक्टियां दी जो कमी आई है उसनों लिखन देले जसी अटसो पंताड़ी देविच्चों एक सो नक्तर नू गटालें देहां अते साथे कूल चेसो चेतर आजनदा है अर्थात सोमवार हूँ चेसो चेतर व्यक्टियां दी कमी होई उन असी कमी प्रतिशत करना है अते कमी प्रतिशत देले असी लिख देहां कि चेसो चेतर व्यक्टियां दी कमी आई कुल व्यक्टि आटसो पंताड़ी सन गुना सो प्रतिशत इस देले असी चेसो चेतर नू सो ना गुना कर देहां अते गुना कर दे सादे कुल स्ताठ हज़ार चेसो बन जानता है ब'tाख आटसो पंतारी प्रतिशत नू स्ताट हज़ार चेसो नू आटसो पंतारी ना Noah कर दे सानू असी प्राक्त हुंदा है, इस तरहां असी प्रतिशत, अर्थाद सौन वागनू चिडिया कर दी सेर कर दो वाड़े व्यक्तियां विच असी प्रतिशत दी कमी आई कोश्चन नमबर तिन, एक दुकानदार चौवी सोर पेविच असी वस्तुमा क्रीदा है, अते उन्नानू सोरा प्रतिशत लाग दे विच दा है, एक वस्तु दा वेच मुल पता करो कोश्चन नमबर तिन, एक दुकानदार चौवी सोर पेविच असी वस्तुमा क्रीदा है, अते उन्नानू सोरा प्रतिशत लाग दे विच दिन्दा है, असी एक वस्तु दा वेच मुल पता करना है, ता आओ कर दे हां असी वस्तुमा क्रीदूल जो कि सानू चौवी सो रुपए दित्ता हुया है, अते सानू लाग सोरा प्रतिशत दित्ता हुया है असी कुल लाग पता करदे हां, अते लाग पता करने लिएसी लिख दे हां, लाग ब्राबर, क्योंकि 24 रुपए दे 16 प्रतिशत लाग हुनदा है, इसलिए लिख दे हां, 24 दा 16 प्रतिशत ब्राबर 2400 दादिले यसी गुणादा निशान वर्देहां अधे 16 प्रतिशा दिलेई 16 बटा 100 हुन 209 दोज़ीरो ना प्रतिशा हैं अर्थात लाब 384 रुपये होना असी वस्तुआ दा वेच मुल पता करते हैं असी वस्तुआ दा वेच मुल ब्राबर खरीद मुल चौवी सो रुपई प्लस लाब तिन सो चौरासी रुपई इस तरह चौवी सो विस्तिन सो चौरासी नुजोड़नते दो हजार साथ सो चौरासी रुपई अर्थात असी वस्तुआ दा कुल वेच मुल दो हजार साथ सो चौरासी रुपई प्रापत होया होना असी एक वस्तुदा वेच मुल पता करते हैं एक वस्तु दा वेच मुल पता करन देले यसी 2784 नू असी नाल पाग कर देंदे हां असी नाल पाग कर देंदे सानू चौनती दिश्मलव असी प्रापत हुंदा है अर्थात एक वस्तु दा वेच मुल चौनती रुपए असी पैसे प्रापत हुंदा है एक सो वीर पै अंकित मुल वाली एक पर्शाक पार्ट नूमबर बी सास् Wars है अंकित मुल वाले एक झुटियादा जोडा पार्ट नूमबर सी दो स्थाँ पैसे आंकित मुल वाला एक थाला प्यारे बच्चो तुसी एक उश्चंस आपने अकापिया दिकरने हन अते आपने अध्यापक से बानतों चेक करवालने हन तो हाटा सारे आंदा बहुत बहुत तन्वाद